हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो के ऐप मार्केट के बारे में। काफ़ी सारे लोग मुझे कमेंट्स कर रहे थे कि भाई आ, हमारे फ़ोन में जो है ऐप मार्केट शो नहीं कर रहा है तो हम क्या करेंगे। तो मैं आप लोग को इसका सॉल्यूशन इस वीडियो में बताने वाला हूँ और जो आप लोग का डाउट है वो भी मैं आप लोग का यहाँ पे क्लियर कर दूंगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, तो देखिए अभी आप लोग देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में ऐप मार्केट आप लोग को देखने को मिल रहा होगा। और अगर आप लोग colour O S eleven, colour O S seven हो गया या फिर सिक्स भी हो गया तो भी आप लोग को ऐप मार्केट देखने को हंड्रेड परसेंट मिल ही जाएगा। अगर आप लोगों ने गलती से इसको अनइंस्टॉल कर दिया है तो किस टाइप से इंस्टॉल करेंगे, आ, इसके ऊपर भी मैंने एक पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनाया है कि कैसे आप लोग अगर ओप्पो की डिफ़ॉल्ट ऐप डिलीट कर देते या अनइंस्टॉल कर देते हैं तो कैसे उसको फिर से इंस्टॉल करेंगे, उसके ऊपर वीडियो बनाया, आप लोग देख सकते हो उस वीडियो को जाके। एंड यहाँ पे बात करें ऐप मार्केट की, तो जैसे कि मैंने वर्जन की बात किया, colour O S eleven, colour O S six, seven में आप लोग को ये जो है ऐप मार्केट देखने को मिलेगा। अगर आप लोग के पास उससे नीचे का फ़ोन होगा, कलर फाइव का मुझे ज़्यादा ध्यान नहीं है, हाँ, बट कलर ओ एस वैसे लगभग आप लोग को जो है, जहाँ तक मुझे याद है कि ओप्पो में हर एक आ, मतलब हर एक मॉडल में शायद ऐप मार्केट देखने को मिल ही जाएगा, क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है, ज़्यादा ओल्ड डिवाइस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, क्योंकि वहाँ तक उतना मुझे याद नहीं है। बाकी अगर आप लोग के फ़ोन ऐप मार्केट नहीं है तो इसका आ, एक सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन ये है कि देखिए, हो सकता है आप लोगों ने इसको अनइंस्टॉल कर दिया हो गलती से। अगर आप लोगों ने इसको अनइंस्टॉल कर दिया होगा तो इंस्टॉल किस टाइप से करना है, आप लोगों को सबसे पहले सेटिंग ओपन करना है, उसके बाद ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा रिकवर अनइंस्टॉल सिस्टम ऐप्स, इस पे क्लिक करना है। और यहाँ से आप लोग जो है डाउनलोड मोर ऐप्स, यहाँ पे जो भी आप लोग का अनइंस्टॉल हुआ होगा ऐप डिफ़ॉल्ट वाला वो आ जाएगा और यहाँ से आप लोगों को ऐप मार्केट भी देखने को मिल रहा होगा, तो आप लोग उसको सिंपली इंस्टॉल कर सकते हैं। ओके, बट अगर आप लोग के फ़ोन में कभी भी ऐप मार्केट नहीं रहा है तो आ, शायद से हो सकता है कि उस डिवाइस में अवेलेबल ना हो। और अगर मैं इसका ए पी के दे दूँ आप लोगों को, पर भी कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि जब आप लोग के फ़ोन में शुरू से ही नहीं है तो वो ए पी के भी काम यहाँ पे नहीं करेगा। बट हाँ, अगर गलती से अनइंस्टॉल हो गया होगा तो आप लोग फिर से उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। मैंने आप लोग को उसका तरीका बता दिया है। एंड कमेंट्स करके बताइए कि इसमें और भी आप लोग क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.